नमस्कार दोस्तों, study with gyan prakash में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज है 23 जून और इस वीडियो में हम लोग 23 जून के सबसे बड़ी खबरों को डिस्कस करेंगे। तो प्रदेश के जो बिजली उपभोक्ता हैं उनके घरों में अब चीनी स्मार्ट मीटर नहीं लगाए जाएंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं कि भारत और चीन के जो संबंध हैं वो अब तक के सबसे निचले स्तर पर हैं, जिसकी वजह से अब हर जगह पर जो चीनी सामग्री है, जो चीनी सामान है, उसका बहिष्कार हो रहा है। तो इसी क्रम में अब उत्तर प्रदेश में जो चीनी मीटर लगाए जा रहे थे वो मीटर अब नहीं लगाए जाएंगे। पावर कॉरपोरेशन के निदेशक ए के श्रीवास्तव ने लखनऊ आ चुके पीटी हेक्सिंग कंपनी के 8000 चीनी स्मार्ट मीटर उपभोक्ताओं के यहाँ न लगाने के निर्देश सोमवार को अधिकारियों को दे दिए गए हैं। और राज्य विद्युत उपभोक्ता परिषद के अध्यक्ष मनोज कुमार वर्मा ने पिछले दिनों ऊर्जा मंत्री श्रीकांत शर्मा से मिलकर इंडोनेशिया आधारित चीनी कंपनी द्वारा आपूर्ति किए गए बिजली के मीटर लगाने पर आपत्ति जताई थी। उसके बाद ये कदम उठाया गया है। और यूपी पीसीएस 2018 का जो मुख्य परीक्षा है हो चुकी है, उसका परिणाम लंबे समय से लंबित है। हालांकि जो अभ्यर्थी हैं वो इस बात की मांग कर रहे हैं कि परिणाम यथाशीघ्र जल्द से जल्द घोषित किया जाए। तो पूरी उम्मीद है कि इसी हफ्ते पीसीएस 2018 मुख्य परीक्षा का परिणाम भी जारी हो सकता है। और यहाँ पर जो खबर है उसके मुताबिक उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग इस हफ्ते पीसीएस 2018 की मुख्य परीक्षा का रिजल्ट जारी कर सकता है। इस परीक्षा के तहत पीसीएस के 988 पदों पर भर्ती होनी है और आयोग ने अप्रैल में ही रिजल्ट जारी करने की घोषणा की थी, लेकिन लॉकडाउन हो गया और लॉकडाउन जब ओपन हुआ तो उसके बाद बहुत सारे ऐसे एग्जामिनर थे जो कि आयोग आने को तैयार नहीं थे, जिसकी वजह से इसका परिणाम आने में देरी हुई। ये वजह यहाँ पर बताई जा रही है। और जैसा कि आप जानते हैं कि इस बार पदों की संख्या काफ़ी अच्छी थी, लेकिन 2020 का जो आवेदन लिया गया था उसमें पदों की संख्या काफ़ी कम रखी गई है, कुल मिला के 200 ही पद हैं। लेकिन फिर बार कमाल की बात ये रही कि इस बार आवेदन की संख्या काफ़ी बढ़ी है। तो इस बार की जो परीक्षा होनी है वो 11 अक्टूबर को होगी और इसके लिए प्रैक्टिस सेट आपको अवेलेबल करवाए जा रहे हैं बिल्कुल फ्री में। तो आप हमारे प्रैक्टिस सीरीज़ को ज्वाइन करके इस परीक्षा में अच्छे अंकों से उत्तीर्ण हो सकते हैं। तो आयोग के अफसरों ने ऐसे किसी बदलाव की पुष्टि नहीं की है, क्योंकि जो अभ्यर्थी हैं वो इस बात की चर्चा कर रहे थे कि आयोग की ओर से मूल्यांकन प्रणाली में कुछ बदलाव किया जा रहा है और इसी वजह से परिणाम जारी होने में देरी हो रही है, लेकिन किसी बदलाव के बारे में कोई सूचना यहाँ पर अभी तक प्राप्त नहीं हुई है। और इसी क्रम में आपको बता दें तो असिस्टेंट प्रोफेसर समाजशास्त्र का जो इंटरव्यू है वो 25 से शुरू होगा और ये इंटरव्यू सामूहिक नहीं होगा। इसमें कोर्ट का आदेश था, इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ खंडपीठ के आदेश पर असिस्टेंट प्रोफेसर समाजशास्त्र के पदों पर भर्ती के लिए इंटरव्यू की तिथि घोषित कर दी गई है।
साक्षात्कार जो होंगे वो 25 जून को होंगे। हालांकि साक्षात्कार में केवल उन तीन अभ्यर्थियों को शामिल किया गया है जिन्होंने हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की थी। बाकी अभ्यर्थियों का जो साक्षात्कार है वो पहले ही हो चुका है और 25 जून को इंटरव्यू पूरा होने के बाद उसी दिन रिजल्ट भी जारी होने की संभावना है। तो जो रिजल्ट होगा वो 25 जून को ही आने की संभावना, यानी कि अब से ठीक दो दिन के बाद। और सभी प्रमाण पत्रों की जांच के बाद मिलेगी नौकरी। एलटी ग्रेड के जो चयनित हैं वो लंबे समय से मांग कर रहे हैं कि उनको नियुक्ति प्रदान पहले कर दी जाए और उसके बाद ही उनका जो प्रमाण पत्र है उसका सत्यापन करवाया जाए। लेकिन यहाँ पर इस बार प्रक्रिया में थोड़ा सा चेंज हुआ है। इस बार जो सत्यापन होगा वो पहले होगा और नियुक्ति उसके बाद मिलेगी। खबर ये निकल के आ रही है कि एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती के तहत तेरह विषयों में अंतिम रूप से चयनित अभ्यर्थियों की मार्कशीट का सत्यापन माध्यमिक शिक्षा निदेशालय ने शुरू कर दिया है। यानी कि जो सत्यापन का कार्य है वो शुरू हो गया है। सोमवार को निदेशालय पहुंचे अभ्यर्थियों को बताया गया कि सभी अंक पत्रों एवं प्रमाण पत्रों का सत्यापन पूरा होने के बाद ही नियुक्ति मिलेगी और ऑनलाइन काउंसलिंग के दौरान अभ्यर्थियों से पांच विद्यालयों के विकल्प मांगे जाएंगे। तो काउंसलिंग के बाद जिन लोगों के प्रमाण पत्र सही पाए जाएंगे, सर्टिफिकेट्स, तो उनको जो है उनकी ऑनलाइन काउंसलिंग होगी जिसमें उनसे पांच ऑप्शन मांगे जाएंगे और उन्हीं ऑप्शन पर उनकी नियुक्ति की जाएगी। एलटी समर्थक मोर्चा के बैनर तले निदेशालय पहुंचे एल अभ्यर्थी यह मांग कर रहे थे कि नियुक्ति की प्रक्रिया जल्द से जल्द पूरी की जाए। जैसा कि आप जानते हैं कि कुल तेरह विषयों के लिए नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू हो रही है। अभी दो विषयों के परिणाम, हिंदी और सामाजिक विज्ञान विषय के परिणाम अभी जारी नहीं हो सके हैं। अगर किसी अभ्यर्थी के अंकपत्र या प्रमाण पत्र में गड़बड़ी पाई जाती है तो नियम के तहत उसका जो अभ्यर्थन होगा वो निरस्त कर दिया जाएगा। अंजना गोयल ने अभ्यर्थियों के सामने स्थिति स्पष्ट करते हुए कहा कि सभी प्रमाण पत्रों का सत्यापन पूरा होने के बाद ही नियुक्ति प्रदान की जाएगी। उन्होंने सत्यापन से जुड़े कुछ तकनीकी पहलुओं के बारे में भी अभ्यर्थियों को जानकारी दी है। और इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं तो चलते हैं अगली खबर पर। प्रयागराज परिषदीय प्राथमिक स्कूलों उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती के फॉर्म में पूर्णांक प्राप्तांक भरने में गलती करने वाले अभ्यर्थियों ने शिक्षा निदेशालय स्थित बेसिक शिक्षा परिषद कार्यालय के सामने सोमवार को प्रदर्शन किया। अभ्यर्थियों ने कार्यवाहक सचिव विजय शंकर मिश्र से मुलाकात की, जिसमें सचिव ने कहा कि कोर्ट के आदेशों का अक्षरशः पालन होगा। अभ्यर्थियों की मांग है कि हाई कोर्ट के आदेश के अनुसार जो उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो करवाया जाए और उनको नियुक्ति प्रदान कर दी जाए। एफिडेविट के आधार पर काउंसलिंग में अवसर देने की भी बात कही गई है। सचिव अभ्यर्थियों की मांग शासन स्तर पर पहुंचाएं। कहा कि बेसिक शिक्षा परिषद पर उनका जमावड़ा तब तक रहेगा जब तक उनकी मांगों को शासन स्तर पर पहुंचाकर उस पर जो है उचित निर्णय नहीं लिया जाएगा।
और जैसा कि आप जानते हैं कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में जो मुख्य आरोपित हैं उसमें के एल पटेल को गिरफ्तार कर लिया गया है, लेकिन अभी भी चंद्रमा यादव गिरफ्त में नहीं आया है। उसकी गिरफ्तारी के लिए भदोही से लेकर लखनऊ तक एसटीएफ की छापेमारी हो रही है और दो टीमें लगाई गई हैं और उसकी गिरफ्तारी के साथ ही इस फर्जीवाड़ा करने वाले गैंग से जुड़े सभी सवालों के जवाब मिल पाएंगे। तो जैसा कि पहले से ही आप लोग जानते होंगे कि चंद्रमा यादव का नाम आने के बाद से वो फरार है और पेपर आउट कैसे होता था और उसका जो स्कूल है पंचम लाल विद्यालय, वहीं से पेपर आउट होने की संभावना है, संभावना नहीं पक्की खबर है। और उसके बाद इस आरोपित की तलाश लगातार जारी है। और इसी क्रम में आगे बढ़े तो कॉन्वेंट स्कूलों की फीस माफ़ी को लेकर जनहित संघर्ष समिति की ओर से कल प्रयागराज में सोमवार को मुट्ठीगंज आर्य कन्या चौराहा से अभिभावकों की जन जागरण रैली निकाली गई, जो कबाड़ी होते हुए राम भवन चौराहे पर जाकर खत्म हुई है। प्रदेश प्रदेश अध्यक्ष प्रमिल केसरवानी ने कहा कि नर्सरी से आठवीं तक के सभी विद्यालय मार्च 2021 तक बंद किए जाएं, क्योंकि स्कूल खुलने पर बच्चों के संक्रमित होने की आशंका बनी रहेगी। तो मतलब इनकी मांग ये की जा रही है कि मार्च 2021 तक कोई भी कक्षा आठ तक का स्कूल कॉलेज न खोला जाए। कक्षा नौ से बारह तक के सभी विद्यालयों की तीन माह की फीस ली जाए। कुलदीप चौरसिया, रवि शुक्ला, अभिलाष केसरवानी वगैरह इसमें शामिल रहे। और खबर ये निकल के आ रही है कि एक जुलाई से स्कूलों में शिक्षकों को जाना होगा अनिवार्य, पर क्लास में बच्चे नहीं होंगे। जो टीचर जाएंगे स्कूल में वो पहले की तरह पढ़ाएंगे, रिकॉर्डिंग करेंगे, रिकॉर्ड करके वो बच्चों के या फिर उनके अभिभावकों के जो व्हाट्सअप नंबर हैं या फिर यूट्यूब पर अपलोड करके उसका लिंक व्हाट्सअप नंबर पर शेयर करेंगे और इस प्रकार से ये पढ़ाई आगे बढ़ाई जाएगी। तो ऐसा प्रस्ताव डीआईओएस मुकेश कुमार सिंह ने गुरुवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए प्रमुख सचिव और अन्य अधिकारियों के संग हुई बैठक में दिया। और डॉक्टर मुकेश कुमार सिंह ने बताया कि शिक्षकों के पढ़ाने की वीडियो रिकॉर्डिंग स्टूडेंट्स या अभिभावकों को व्हाट्सएप पर दी जाएगी। स्टूडेंट्स का पेयर ग्रुप बनाया जाएगा, जिसमें बच्चे स्मार्टफोन के जरिए अपने दूसरे साथी से पढ़ाई गई सभी जानकारी को साझा करेगा। साथ ही सभी स्कूलों के प्रिंसिपल रोज शिक्षक द्वारा स्टूडेंट्स को पढ़ाई गई सारी जानकारी रखेंगे। डीआईओएस व अन्य अधिकारी हर एक स्कूल का निरीक्षण करेंगे। और इसी बीच बड़ी खबर ये निकल के आ रही है कि सीबीएसई और आईसीएसई की छूटी परीक्षाओं पर बने गतिरोध के बीच सीबीएसई की ओर से 5 जुलाई को जो सीटेट की परीक्षा होनी है उस पर भी संकट खड़ा हो गया है। 5 जुलाई को सीटेट के साथ ही 18 से 23 जुलाई के बीच जेईई मेंस और 26 जुलाई को मेडिकल प्रवेश परीक्षा नीट भी है, तो उस पर भी अब संकट के बादल मंडरा रहे हैं। कोरोना संकट की वजह से मानव संसाधन मंत्रालय की ओर से सीबीएसई, आईसीएसई की दसवीं और बारहवीं की परीक्षाएं नहीं हुई, तो सरकार के लिए सीटीईटी, जेईई मेंस और नीट कराना संभव नहीं होगा। सीटीईटी, जेईई मेंस और नीट जैसी परीक्षाओं में लाखों की संख्या में परीक्षार्थी शामिल होते हैं और इनका देश के अलग-अलग भागों में केंद्र बनाया गया है।
और कहीं कहीं पर अभी भी वर्तमान में हॉट स्पॉट क्षेत्र हैं, कंटेनमेंट जोन है, तो वहाँ से भी या तो अभ्यर्थी आएंगे या वहाँ पर भी परीक्षाएं होंगी। तो परीक्षाएं किस प्रकार से होंगी ये एक विचार वाला बिंदु है, ठीक है। और जैसा कि आप जान रहे हैं कि अभी भी भारत में बहुत तेज़ी से कोरोना संक्रमण जो फैल रहा है और इसकी संख्या अब अत्यधिक बढ़ रही है, तो ऐसी स्थिति में परीक्षा का कराया जाना एक तरीके से अभी संदेहास्पद ही प्रतीत होता है। हालांकि सीटीईटी की तैयारियां लगभग लगभग पूरी हैं और वो बता रहा है कि परीक्षा जो होगी वो पाँच जुलाई को ही करवाई जाएगी। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के चयनितों की आवेदन पत्र की गलतियां सुधारने का अवसर मिल गया है। इन अभ्यर्थियों को जिला चयन समिति को शपथ पत्र देना होगा। वहीं अंक बदलने में उनका जिला आवंटन भी बदलेगा, क्योंकि मेरिट तो बदल जाएगी और जब मेरिट बदलेगी तो उनका जिला आवंटन भी बदल सकता है। साथ ही साथ कुछ जो बॉर्डर कैटेगरी के कैंडिडेट हैं, हो सकता है वो आउट हो जाएं, क्योंकि ऐसे अभ्यर्थी जो कि अभी तक इन नहीं है, हो सकता है कि बाद में इन हो जाएं। इनका मतलब आप समझ रहे हैं कि जिन अभ्यर्थियों के अंक कम जिन्होंने डाले थे और अब अंक वहाँ पर वो अपना करेक्ट करेंगे या फिर बढ़ा के डालेंगे, तो वहाँ पर ऑटोमेटिकली वो एंट्री कर जाएंगे लिस्ट में, और लिस्ट में जो बॉर्डर कैटेगरी के कैंडिडेट हैं जो सेलेक्ट हुए हैं उनको वो रिप्लेस भी कर सकते हैं। तो ये एक मतलब एक तरीके से समस्या हो सकती है। परिषदीय स्कूलों के सहायक अध्यापक पद पर चयनित अभ्यर्थी लंबे समय से आवेदन पत्र में प्राप्तांक व पूर्णांक आदि में संशोधन की अवसर की मांग कर रहे थे। उनका तर्क था कि लिखित परीक्षा के लिए आवेदन करते समय गलती से अंकन गलत हो गया था, दुरुस्त होने पर वो काउंसलिंग में चयन से बाहर हो जाएंगे, दुरुस्त अगर नहीं हुआ तो। और परिषद ने ऑनलाइन संशोधन का मौका नहीं दिया तो हाई कोर्ट की शरण ली गई। कोर्ट ने जिला चयन समिति को इसका संज्ञान लेने का आदेश दिया है। और अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में भी अभ्यर्थियों को संशोधन का अवसर कोर्ट से ही मिला था। तो यहाँ पर बात यह थी कि अड़सठ हज़ार पाँच सौ में इकतालीस हज़ार लोग ही पास हुए थे परीक्षा में, तो जब संशोधन होता गया, जो लोग इन होते गए उनको कई चरणों में जो है नियुक्तियाँ प्रदान कर दी गई। लेकिन उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में सड़सठ हज़ार आठ सौ सड़सठ पदों पर जो चयनित सूची जारी कर दी गई है, तो अगर नए अभ्यर्थी उसमें इन होते हैं तो एक समस्या होगी कि अगर इनको इन किया जाता है तो कुछ अभ्यर्थियों को आउट भी अपने आप होना पड़ेगा, तो ये समस्या होगी। और 2018 में राजेश गुप्ता बनाम स्टेट ऑफ यूपी और तीन अन्य केस में कोर्ट ने आदेश दिया था। तब तत्कालीन सचिव परिषद रूबी सिंह ने जिला चयन समितियों को आदेश दिया था कि पूर्णांक और प्राप्तांक में बदलाव से यदि मेरिट प्रभावित होती है तो उसका असर जिला आवंटन पर पड़ेगा, इसलिए संबंधित अभ्यर्थियों से इस आशय का शपथ पत्र लिया जाए कि ऑनलाइन आवेदन पत्र त्रुटिपूर्ण भरे गए अंकों के आधार पर अभ्यर्थी को जिला आवंटित किया गया है। प्रविष्टि सही होने पर यदि जिला आवंटन बदलता है तो भी उसे स्वीकार होगा। और अभ्यर्थी को यह भी शपथ पत्र देना होगा कि जिस जिले में उसकी काउंसलिंग हुई उससे इतर किसी अन्य जिले में नियुक्ति के लिए वो दावा नहीं करेगा। और परिषद सचिव काउंसलिंग शुरू होने पर आदेश जारी कर सकते हैं।
उत्तर प्रदेश के प्राइमरी स्कूलों के लिए उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती में बेसिक शिक्षा विभाग के अधिकारियों की लचर पैरवी से अभ्यर्थियों में संतोष है। शिक्षक भर्ती से जुड़े अभ्यर्थियों ने विभागीय अधिकारियों पर मामले को टाले रखने का आरोप लगाते हुए नाराज़गी भी जताई है। अभ्यर्थियों का कहना है कि यह भर्तियाँ भले ही सरकार की साख हैं, लेकिन अधिकारियों की गलत ब्रीफिंग की वजह से मामला दो साल से खींचता चला आ रहा है। आरोप यह है कि शिक्षा मित्रों के सैंतीस हज़ार तीन सौ उनतालीस पदों को होल्ड किए जाने को लेकर सरकार की ओर से मॉडिफिकेशन कराने और पूरे उनहत्तर हज़ार पदों पर भर्ती के लिए सत्रह जून को फाइल किया गया था मॉडिफिकेशन याचिका। उन्नीस जून को सुनवाई हुई। उस दौरान सर्वोच्च न्यायालय में उत्तर प्रदेश के एएजी ने 21 मई के आदेश पर ही मॉडिफिकेशन करने की बहस कर डाली, जबकि वास्तविकता में 9 जून को मॉडिफिकेशन करवाना था, जिसमें सैंतीस हज़ार तीन सौ उनतालीस पदों को होल्ड करने की बात कही गई है। इस पर बीएड लीगल टीम के एओआर सतीश पांडे ने भी अपना पक्ष रखना चाहा था, लेकिन कोर्ट उसके पहले ही एएजी की गलत बहस से भ्रमित हो गई थी। 19 जून को सुनवाई के दौरान सरकार की एएजी ऐश्वर्या भाटी ने 21 मई के बजाय 9 जून की मॉडिफिकेशन अपील पर सुनवाई की बात करी। अगर वो करी होती तो शायद सरकार को राहत भी मिल जाती और भर्ती जो थी वो जल्द से जल्द पूरी हो जाती। डबल बेंच के आदेश के बाद सरकार ने भर्ती प्रक्रिया को लेकर तेजी दिखाई थी। शिक्षा मित्रों ने जब सर्वोच्च न्यायालय में हाई कोर्ट के आदेश को चुनौती दी थी तो सरकार ने तेजी दिखाते हुए भर्ती को आगे बढ़ा दिया था। सरकार की अपील पर 21 मई को न्यायमूर्ति ललित ने भर्ती को डबल बेंच के आदेश पर आगे बढ़ाने का आदेश दिया। वहीं 40-45 पर शिक्षा मित्रों का डाटा आगामी 6 जुलाई को कोर्ट में लाने का आदेश भी पारित किया गया है। अब इस पर जो अंतिम सुनवाई होनी है वो 14 जुलाई को होगी। और एक अच्छी खबर है आप सभी लोगों के लिए, प्रदेश के 3000 से अधिक एडेड जूनियर हाई स्कूलों के लिए शिक्षक चयन की तैयारी है। पहली बार इन स्कूलों में प्रधानाध्यापक और सहायक अध्यापक भर्ती के लिए लिखित परीक्षा होगी, जिसको आप लोग सुपर टेट कहते हैं। तो इस बार की जो भर्ती होने वाली है वो सरकारी स्कूलों के लिए नहीं, जो प्राइवेट स्कूल होते हैं जिसमें अभी तक प्रबंधक और बीएसए के मतलब कि आपसी तालमेल से भर्तियाँ होती थी, तो अब उसमें मॉडिफिकेशन कर दिया गया है। अब प्रदेश स्तर पर एक परीक्षा होगी और इस परीक्षा के माध्यम से ही अब अभ्यर्थियों की नियुक्ति की जाएगी। तो देखिए, आने वाले समय में आपको कई सारी वैकेंसीज मिलने वाली हैं। सबसे बड़ी बात तो ये है कि अगर आप शिक्षक बनना चाहते हैं तो आपके लिए गोल्डन चांस है, और ये चांस ये होगा कि इस बार जो एडेड जूनियर हाई स्कूल है उसमें भी आप शिक्षक बन सकते हैं। अगर आपने जूनियर का टीईटी पास किया हुआ है तो आप इस भर्ती में पार्टिसिपेट कर पाएंगे।
छह माह में बेसिक शिक्षा विभाग लिखित परीक्षा का स्वरूप अभी हालांकि तय नहीं कर पाया है due to lockdown and other reasons, लेकिन अब ये भर्ती प्रक्रिया आगे बढ़ने वाली है। हालांकि कुछ पहले जो इसकी सूचना मिली थी उसमें तिरालीस सौ पद थे, लेकिन अब पदों की संख्या भी बढ़ेगी, तो कुछ नए पदों के साथ ये भर्ती आगे बढ़ने की उम्मीद है। हालांकि अभी तक इसके बारे में कोई लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन ये नहीं है कि ये भर्ती कब से स्टार्ट होगी, लेकिन बड़ी बात यह है कि अब जो रिवाइज डेटा है कि किस एडेड जूनियर हाई स्कूल में कितने पद खाली हैं, वो डेटा कलेक्ट किए जा रहे हैं, यानी कि ये भर्ती अब शीघ्र ही गति पकड़ने वाली है। और अगर आप शिक्षक बनना चाहते हैं फ्रेंड्स, तो देखिए नेगेटिव सोचने से तो कुछ होगा नहीं। नेगेटिव सोचने का मतलब ये है कि जहाँ पर आप हैं बिल्कुल वहीं पर आप बने रहेंगे। आगे बढ़ने के लिए आपको सकारात्मक होना पड़ेगा और सकारात्मकता के साथ आप इस परीक्षा की तैयारी में लग जाएं, सब कुछ अच्छा होगा और आप जल्द ही शिक्षक के रूप में एक शानदार करियर अपना स्टार्ट कर सकेंगे। तो ये थी आज की सारी अपडेट्स। उम्मीद करता हूँ कि ये सेशन आपको पसंद आया होगा। आप सभी को मंगलमय दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। God bless you all. Thank you so much.